अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं chikoo milkshake, जो बहुत ही यम्मी और डिलीशियस है। गाइस अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन करें। तो गाइस सबसे पहले हम चीकू छील लेंगे। ये देखिए, पहले हमें इसका छिलका उतारना है। अच्छी तरह से इसका छिलका उतार लें। अब हम इसे दो भाग में काट लेंगे। ये देखिए, इस तरह से बीच से कट कर लेंगे। और इसका ये जो पार्ट होता है वाइट वाला, इसे हमें ज़रूर निकालना है, क्योंकि ये एकदम पीसने के बाद में रबर की तरह, गम की तरह होता है, जो बाद में पीसने के बाद में हमारे होठों से चिपकता है, इसलिए इसे निकालना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए, ये वाला हिस्सा आराम से निकाल लें। इसी तरह हम दूसरे पार्ट में से भी निकाल लेंगे। ये देखिए, पूरी तरह से हमें निकालना है इसका, बिल्कुल भी नहीं रखना है इसमें वाइट पार्ट। और इसके साथ इसमें जो बीज होती है वो भी हम सारी बीजें निकाल लेंगे। गाइस हमने इसमें से सब निकाल दिया है। अब हम इसके पीसेस करके ग्राइंडर में डाल देंगे। तो देखिए गाइस, मैंने चीकू को साफ़ करके उसमें से बीज वगैरह सब निकाल कर टुकड़े कर लिए हैं और मैंने इसे मिक्सर के जार में डाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा दूध। दूध यहाँ पर आधा लीटर पूरा नहीं देना है, हमें थोड़ा डालना है ताकि हम इसे अच्छे से पीस सके, वरना फिर इसके पीसेस में रह जाते हैं। अब हम इसमें डालेंगे कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर ले लिया है मैंने, आधा टीस्पून कॉफ़ी पाउडर डाला है। अब इसमें डालेंगे हम ये चॉकलेट सिरप, ये एक टीस्पून है। अब हम इसमें डालेंगे शक्कर। चीकू वैसे काफ़ी मीठे हैं, मगर इसमें हमें दूध के हिसाब से शक्कर डालना है। अब इसमें डालेंगे आइस क्यूब्स और हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। गाइस मैंने जो चीकू का पल्प पीस लिया था उसे मैंने आधा लीटर दूध में मिक्स कर लिया है। यह हमारा Milkshake बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे ग्लास में सर्व करेंगे। गाइस जिस ग्लास में हमें पौर करना है उसे मैंने इस तरह से चॉकलेट सिरप से डेकोरेट कर लिया है। ये देखिए इस तरह से। इसमें हम अब हमारा जो चीकू का Milkshake है उसे पौर करेंगे।
गाइस अब हम इस पे डालेंगे ये वैनिला आइसक्रीम। इस पे चॉकलेट आइसक्रीम अच्छी लगती है, बट मेरे बच्चों को जो है इस पे वैनिला आइसक्रीम पसंद है, इसके लिए मैं इसमें वैनिला आइसक्रीम डाल रही हूँ।
तो गाइस रेडी है हमारे डिलीशियस और हेल्दी Milkshake. इसे एंजॉय करें, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपना ख्याल रखें। बाय।